गुड मानिंग इस्टूडेंट, I am Vanda Sharma from GCS स्कूल, आज हम क्लास फोर्थ में हिंदी रीडर में चैप्टर नमबर 12, होली है भाई के आपको question answer right कराएंगे, कल हमने आपको इसके शब्दर्त करा दिये थे, उसी पार्ट को आगे बढ़ाते हुए हम आज आप इसके आपको आएंगे, तो start करेंगे हम सबसे पहले, प्रशन नमबर 1, प्रशन नमबर 1 है, प्यूज क्यों मुँ फुलाए बैठा हुआ था? प्यूज क्यों मुँ फुलाए बैठा हुआ था? क्यों बैठा हुआ था? उत्ता है, क्योंकि मम्मी ने उसे रंग लाने के लिए पैसे नहीं दिये थे, या पैसे देने से मना कर दिया था. पैसे देने से मना कर दिया था. इसलिए प्यूज क्यों मम्मी प्यूज को रंग लाने के लिए पैसे देने से मना कर दिया था. पैसे क्यों नहीं दे रही थी? मम्मी क्यों नहीं दे रही थी? पार्टमें ने पढ़ाया ना आपको उत्तर इसका. क्योंकि मम्मी क्योंकि मम्मी पैसु के फूलों से से रंग बना ना चाती थी? या हम क्योंकि मम्मी पैसु के फूलों से रंग बनाने वाली थी? क्या कहेंगे रंग बनाने वाली थी? इसलिएंवो प्यूस को पैसे नहीं दे रहे थी रंग लाने के लिए वाली थी? यानि घर में ही टेसु के फूलों से रंग बनाने वाली थी? इसलिए वै प्यूस को रंग के लिए पैसे देने से मना कर रहे थी? आप है प्रच्ट नंबर थी? प्रस्ट नमबर के लिए आकम टेसु के फूल कौन लेकर आने वाला था कौन आने वाला था? तो उत्तर है प्यूस के चाचा प्यूस के चाचा लिखर आने वाले थे अब एप्रस्ट नमबर फोर पिछ कारिया लिएनि कोन गय थे? कोन कोन गय थे? प्रस्ट नमबर फोर बिचकारियां लेने कौन-कौन गई थे तो उत्तर है पियूस और उसकी बेहन रचना लेने गए थे बिचकारियां कौन लेने कौन गई थे पियूस और उसकी बेहन रचना अब एक प्रश्ण नमबर फाइव प्रश्ण नमबर फाइव है किस प्रकार के रंगों से होली खेलनी चाहिए किस प्रकार के रंगों से होली खेलनी चाहिए किस प्रकार के रंगों से होली खेलनी चाहिए बच्चों पढ़ाया गया है ने आपको पाट में तो उत्तर लिखेंगे हम प्राकरतिक रंगों से तो बच्चों यह हो गया आपके चैप्टर 12 के कॉस्टन आंसर कम्प्लीट और इसके साथ यह आपका यह चैप्टर भी हो गया कम्प्लीट तो तुडेज आंगा लर्नें राइट क्लास वर इन नोट वो आज की क्लास में इतना है सी यू टुमारो थैंक यू